अगर पार्टियों में कोई इंसान समझने लगे ये पार्टी मेरे से है तो मैं समझता हूँ वो बहुत गल्त फह्मी होती है एक मजूदा चीम मिनस्ट्र चीम ने बढाया? श्रीमती सोनियां गांधी राहूल गांधी जी ने बढाया कि मिनिस्टर ने ना मदूता कोई भी लीडर होबे वरकर होबे जे उल्ट बोलेगा तो दी पाव नहीं है तुसी जदो कैबिनेट चुछ हूँ आप कैबिनेट दा हिस्सा हूँ तो ओदोनी अंगलना करों तो जे आहम मंदेदी की गाल करोंगे जे कैबिनेट मंतरी है कवे मे तेरी नी सुन दे उननु जरूर एदसना चाहिएदा भी मैं लोकल बॉडी जदो मेरे कुल दो ताई साल तो वद मैंक मारेया मैं किते प्रफॉर्म कीता है की शेरां दी नुहार बदलिया और किसे नुमाडा केना ता किसेते पथर मारना दा बहुत सखा है आप दी गछाल करणी बंदा आप डी रोफला युजो क्योंकि लेक्षना नेड़े आगी हैं हुन पार्टी बनन्दा समा होंदा ए ते किसे नुमाड़ा कह दो दवारा दूसरी वाराज के मेटी को जो खडगे साब अगरवल साहब और हरीश रावज जी जो हमारे जनल सिक्टीन चार्ज हैं न से लगबल तीन गंटे से उपर उनकी मीटिंग हुई है हर इशू डिसक्स हुआ है वहाँ के पार्टी का चाहे वो गौरवर्मनेंट का हो मेट्रिज का हो, चेरमेनों का हो, सब चीज़ें डिसक्षण में आज वहाँ पर ली गही हैं और बड़ा लंबा डिसक्षण हुआ ह और उसके बाद राहूल गांदी जी तकरीबन चार से ज़्यादा लीडरों को कल मिले थे आज नौ से ज़्यादा लीडर है आज मिल रहे हैं तो हर कोई अपनी बात अंदर उनको बता रहा है तो सीधी बात है एलेक्शनों में कैसे जाना है एक ही सवाल है सबसे बड़ा हर एल काल है तो उसमें एलेक्शनों में कैसे जाना है असली बात यह तो हर अपनी अपनी बात वह कर रहा है क्या क्या सुधार करने हैं कहां कहां सुधार करने हैं हर पार्टी छे महिने पहले एलेक्शनों से यह चीजें करती है और इस वार अच्छी बात यह है हाईस लेवल पे इतना सीरियस लिया जा रहा है पंजाब को खास तोर पे क्योंकि एक बॉर्डर स्टेट है मनौर्टी स्टेट है लीडर्शिप खुद वहां पे इंट्रस्ट ले रही है और आप देखेंगे एक हफते के अंदर-अंदर सब चीजें उनको ठीक कर लिया जाएगा जो चीजें हाई कमांड की देख रेक में कैप्टन अमरिंदर सिंग जांबा की सारी सीनियर लीडर्शिप वह काम करेंगी बिट्व साब आज कैप्टन अमरिंदर सिंग की बैठा हुए कमेटे के सामने उसमें आप भी मोजूदते हैं क्या बाची खुई आखिर मैंने जैसे आपको बत होंगे तो चलती रहती हैं MP मिलते रहते हैं एक वो हमारे MP भी हैं और राजसभा के लीडर भी हैं और अंचार्ज है हरी श्रावज जी तो यह चीजें तो मीटीं मिलती रहती हैं लेकिन आप जो बड़ी बात है वह रहुल गांदी जी ने खुद अपने हाथ में यह कमांड संबाली है और रहुल गांदी जी खुद एक एक चीज मन्यूटली वो देख रहे हैं और उसे किस तरीके से और अच्छी तरीके से पंजाब को रीवैंप करके पंजाब को और अच्छी तरह करके चलाया जाए यही उनकी मंच आप देखेगी आज यह चीजें भी तकरीबन हर लीडर ने बताया है भी जैस तरीके से मीडिया में यह बातें आई हैं उसकी उपर बहुत गंबीर संग्यान है जो पार्टी ने लिया है तो कहीं न कहीं जो पार्टी कमेटी है वो बड़ी इस चीज पे लिए हरान भी है भी ये जब कमेटी के सामने सब आ रहे हैं तो ये क्यों ये हुआ इसके कारण क्या है तो मतलब मैं तो यही कह सकता हूँ भी ना पार्टी हाइक मांट ना कोई पांगरस का वर्कर इस चीज को कोई भी इसे लाइट लेगा ना कोई इसे अच्छा समझेगा समय नराजगी है इस चीज की देखो एक आदमी दो आदमी पार्टी ये तो बहुत सुमंदर है अगर पा पार्टी उसी तरीके से चलती रहती है पार्टी में और आप क्या सोच रहे तो मुझे मौका मिल गया मेरे से अच्छे लोग मेरे लाइन में पीछे मेरे से बहुत अच्छे खड़े हैं हम मेरे जैसे को मौका मिल गया तो मैं बन गया तो यह थोड़ी है मात जो पीछे मेरे खड़ा है अगर उसको मौका मिले वो मेरे से भी अच्छा परफॉर्म करेगा इसलिए यह समझना यह कई बार ऐसे सोचा जाता है ना भी धरती गलत है किसी एक आदमी के उंगली पे जहां उस पे घूंगती है यह चीजें कई बार अंसान को हो जाती है और वो भी जब अंसान बहुत टाइम से अंदर बैठा हो बाहर की दुनिया में जब निकलता आदमी फिर पता चलता है हलात क्या है अंदर कमरे में एसी में ठंडा बैठके ठंडर में बैठके कोई मंथन नहीं हो सकता है कोई इसलियत नहीं पता चल सकती तो का पार्टी हाइकमान जो है इन आई देव मैं सम्झों गए इक मजूद्धा चीम मिनस्टर की ने मरा जेम ने मदाया श्रीमती सोनियां गांदी राहूल गांदी जी मिनिस्टर ने मजूद्धा जे एक पार्टी दा वोई भी लीडर हुआ वर कर होवे जे ओल्ट बोलेगा तो इवस पाव नहीं है और पा तुस्सी ही जडों कबनेट हिस्सा हों तो ऐसे और ओधोंठों करों जो मंद्रिया बेरे मेरी नि सुन दे मैं समुझाए मुख मंत्री ने को साथ मुख मंत्री आई गभाइगान जाना दी आए पर बहुत कोशिछा कमे ते ओव अआप मालक हों ते उननों जुरूरे दसना चा जालतो वाद में कमा रहा, में किते प्रफॉर्म कीता है, की शेरां दी नूहार बदलिया, चंगा हूंदा जे नाट, ओ, यह किसे नू माड़ा केहना था, किसे ते पत्थर मारना था बहुत सख़ा है, आप धी गळा करो बंदा, आप धी तुसी की कीता है, घर बार सख़ा काम किसे तो रोपला के निकड़ जो क्योंकि लेक्षणा नेड़े आगी हैं पार्टी बदल्दा समा हुंदा है ते किसे नुमाड़ा कह दो तुसी यह कहने हों भी चलो और मैं हजे बाली गल करना नी चौनत करांगे क्योंकि हजे कमेटी को ले गलना है भी आपको लगता इसका क कोई सुलीशन निकलागा क्योंकि पहले दूसरे स्टेश में देखा गया है जहां भी ऐसी कल्य होती है जहां भी हाई कमान के पास आते हर बार पार्टी तूटी है नहीं नहीं की बात करें या चाहे आप मंध्यप्रदेश की बात करें राज सचिन पालट को देख लिए किस पक्ष में MLA दो दो ग्रूप देख रहे हैं आप जो तूटने की बात करें यहां तो को ग्रूप ही नहीं है यहां तो हर MLA है वो पार्टी हाइक मांड की बात मानेगा और मैं आपको दावे से कहता हूं जो अड़ सीजन यहां से होगा वो हर MLA उसे सिर जुखा के मानेग